हेलो स्टूडेंट्स, अगर किसी भी ग्रुप का ऑर्डर प्राइम की पावर टू है, मतलब या P-Square टाइप का अगर ग्रुप है, तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स बनते हैं जिन पे CSIR NET, GATE and IIT JAM पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने वो सब कंसेप्ट डिस्कस करने वाला हूं। सो स्टूडेंट, यहाँ पे अगर कोई भी ग्रुप है जिसका ऑर्डर 25 है या 49 है या फिर हमारे पास 121 है, मतलब प्राइम की पावर टू है, तो वो ग्रुप हमेशा अबीलियन होता है। एक बात तो ये ध्यान देने की जरूरत है, मतलब नॉन अबीलियन नहीं, वो हमेशा अबीलियन ही होगा, नॉन अबीलियन कभी नहीं होगा। सो, जब भी हमारे पास P-Square ऑर्डर का ग्रुप होगा तो उसके हमारे पास दो टाइप के ग्रुप बनेंगे, या तो हमारे पास ZP square का बनेगा या फिर ZP cross ZP का बनेगा, राइट। ये वाला ग्रुप जो होता है ये साइक्लिक होता है और ये हमारे पास non cyclic but abelian group होता है, और दोनों ही हमारे पास अबीलियन होते हैं, बस ये साइक्लिक होता है और ये हमारे पास नॉन साइक्लिक ग्रुप होता है। इसमें जो सेकंड कंसेप्ट है, ये फर्स्ट कंसेप्ट यही बता रहा हूं आपको, कोई कोई भी ग्रुप जो है उसका ऑर्डर अगर हमारे पास P-Square है तो ग्रुप या तो ZP square type का होगा या फिर ZP cross ZP type का होगा। सेकंड यहाँ पे होता है कि the group of P square is always abelian, है ना, जिसका भी ऑर्डर अगर P-Square है तो हमेशा अबीलियन होता है। थर्ड यहाँ पे कि इसका जो सेंटर होगा वो पूरा का पूरा जी के बराबर हो जाए, क्योंकि कोई भी ग्रुप अगर अबीलियन है तो उसका सेंटर पूरे के पूरे ग्रुप के बराबर होता है। एंड जो क्लास इक्वेशन होती है उसमें हर एलिमेंट उसका क्या चला जाता है, सेंटर में चला जाता है, तो यार वो हमारे पास one plus one plus one इसका क्या हो जाता है, इसका क्लास इक्वेशन हो जाता है। अब कुछ और कंसेप्ट बताऊंगा मैं आपके सामने यहाँ पे। अब इसमें एक और कंसेप्ट जो होता है कि जो भी हमारे पास दो टाइप के ग्रुप होते हैं, एक तो ZP square का होगा, एक ZP cross ZP का होगा, राइट। तो हमारे पास जो ZP square है वो साइक्लिक ग्रुप होता है। अगर आप आपको एलिमेंट पूछ लिया जाए कि यार वन ऑर्डर का कितना एलिमेंट होगा तो ऑब्वियसली वन ऑर्डर का वन ही होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि यार पी ऑर्डर का कितना एलिमेंट होगा तो इसमें फाइव पी होता है, क्योंकि जब भी हमारे पास साइक्लिक ग्रुप है, अगर आपको किसी भी एलिमेंट का ऑर्डर निकालना है तो उसका यूलर फाइव फंक्शन से उसकी वैल्यू आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे पी है तो फाइव पी होगा और फाइव पी की वैल्यू हमारे पास पी माइनस वन होती है। अगर आपको यूलर फाइव फंक्शन को अप्लाई करना नहीं आता तो आप IT पे जाके मेरा इसका प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। इसमें बात करेंगे number of element of order P square, तो यहाँ पे फाइव P-Square हो जाएगा। इसमें इसकी वैल्यू होती है five P square minus P power one, right. अगर बात करें ZP cross ZP type का है तो यार यहाँ पे हमारे पास एलिमेंट का ऑर्डर कैसे निकालते हैं, तो इसमें वन ऑर्डर का एलिमेंट तो हमारे पास वन ही होगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ZP cross ZP में हमारे पास किस टाइप के एलिमेंट होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे बोलूँ कि Z five cross Z five, right, तो यार हमारे पास वन इसको फाइव को डिवाइड करता है और फाइव फाइव को डिवाइड करता है, वन इसको डिवाइड करता है और फाइव इसको डिवाइड करता है। तो या तो वन ऑर्डर का एलिमेंट होगा या फिर फाइव ऑर्डर का एलिमेंट होगा, पांच से बड़ा ऑर्डर का एलिमेंट यहां पे नहीं होगा। वन ऑर्डर का एलिमेंट तो वन ही होता है। जैसे फाइव ऑर्डर का एलिमेंट पूछे है ना, तो यार एक तो वन कॉमा फाइव आएगा, एक हमारे पास आएगा फाइव कॉमा वन और एक हमारे पास आएगा फाइव कॉमा फाइव, राइट। ये हमारे पास कॉम्बिनेशन आएगा जहां पर इसका एलसीएम क्या आएगा, फाइव होगा। इसी टाइप से अगर हम पी की बात करें, मान लीजिए यहाँ पे Z P cross Z P की बात करें, राइट, तो यार हमारे पास वन और पी आएगा, वन और पी आएगा, वन ऑर्डर का तो वन ही आएगा, तो ये इसको लिखेंगे one P, P one and P P हो जाएगा, क्लियर है। अगर हम आपको इसकी एलिमेंट निकालें कितने एलिमेंट होंगे, तो सुनिए होगा five one into five P, राइट, है ना। एंड देन ये आएगा हमारे पास five p five one, right, और ये आएगा हमारे पास five p into five p. और हम जानते हैं यूलर फाइव फंक्शन में p की जो वैल्यू होती है वो p माइनस वन होती है, राइट। तो हम जानते हैं यार ये one into p minus one हो जाएगा, इसमें नहीं होगा p minus one into one हो जाएगा, राइट, है ना। इसमें यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, ये p minus one into p minus one हो जाएगा, राइट। तो हम जानते हैं यहाँ पे हमारे पास जो एलिमेंट होंगे वो कितने होंगे, ये p माइनस वन एलिमेंट आएंगे, ये भी p माइनस वन एलिमेंट आएंगे, और ये हमारे पास क्या आएगा, इसमें p माइनस वन का होल स्क्वायर आएगा, राइट। तो हमारे पास टोटल जो एलिमेंट होंगे p ऑर्डर के वो हमारे पास आएंगे p minus one plus p minus one plus p p minus one का होल स्क्वायर। तो सुन ये टोटल हमारे पास पी ऑर्डर के क्या आते हैं, एलिमेंट आते हैं। क्लियर है, ये आपको समझने की जरूरत है। अब बात करेंगे कोई भी जो अगर हमारे पास प्राइम की पावर टू का ग्रुप बन रहा है तो उसके सब ग्रुप कितने होंगे। तो यार ये बात हम यहाँ पे करते हैं। तो अगर हमारे पास जेड पी स्क्वायर टाइप का कोई ग्रुप है जो कि साइक्लिक है तो इसके जो सब ग्रुप होते हैं वो हमारे पास ऑब्वियसली यूनिक होते हैं, राइट। और वो हमारे पास किस ऑर्डर के होंगे, या तो वन ऑर्डर का होगा या फिर पी ऑर्डर का होगा या फिर पी स्क्वायर ऑर्डर का होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर आपसे बोला जाए कि जेड ट्वेंटी फाइव, तो यार जेड ट्वेंटी फाइव को कौन कौन डिवाइड करता है, एक तो जेड वन करता है, एक जेड फाइव करता है और एक जेड ट्वेंटी फाइव। इसके अलावा कोई दूसरा ऐसा नहीं है जो इसको डिवाइड करेगा। याद है टाउ एन से हम इसके नंबर ऑफ सब ग्रुप्स निकालते हैं, राइट। और टाउ एन कैसे निकालते हैं, नंबर ऑफ डिवाइजर्स, राइट। तो हमारे पास तीन ही इसके डिवाइजर हैं, तो यार ये हमारे पास तीन क्या होंगे, इसके सब ग्रुप होंगे, राइट। तो अगर हम बात करें जेड पी स्क्वायर है, तो यार जेड पी स्क्वायर है तो एक तो जेड वन होगा, एक जेड पी होगा और एक जेड पी स्क्वायर। यहाँ पे तीन इसके क्या होंगे, सब ग्रुप होंगे, राइट। तो यही मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूं, क्लियर है। सो सुन बात करेंगे Z P cross Z P type का अगर ग्रुप दे रखा है तो उसके नंबर ऑफ सब ग्रुप कौन कौन से होंगे। तो यार मैं बताना चाहता हूं कि इसका जो ऑर्डर होगा वो वन होगा, पी होगा और पी स्क्वायर, जैसे यहां था, राइट। अब देखो वन ऑर्डर का तो आइडेंटिटी हो जाएगा, इसमें हमारे पास पी स्क्वायर ऑर्डर का क्या होगा, जेड पी क्रॉस जेड पी होगा, क्योंकि इसका ऑर्डर जो होता है वो पी स्क्वायर का होता है। अब आपको यह पता लगाना है कि यार पी ऑर्डर का हमारे पास कितने सब ग्रुप होंगे। तो यार पी ऑर्डर का ग्रुप जो होता है हमेशा साइक्लिक होता है, राइट। और साइक्लिक होता है तो हमारे पास यहाँ फार्मूला होता है कि अगर किसी भी ग्रुप के अंदर पी ऑर्डर के कितने सब ग्रुप होते हैं तो वहां पे हमारे पास होता है number of element order of P divided by five P. तो यार हम जानते हैं Z P into Z P में पी ऑर्डर के कितने एलिमेंट होते हैं, जो मैंने आपको अभी बताया यहाँ पे कैलकुलेशन में, आप देखेंगे यहाँ पे इसमें आपको मैंने अभी बताया यहाँ पे कैलकुलेशन में कि हमारे पास पी ऑर्डर के कितने एलिमेंट होंगे, तो p minus one, p minus one and ये अगर इन तीनों को ऐड कर दें तो जब आप ऐड करोगे तो हमारे पास क्या आएगा इसमें p minus one plus p minus one plus p square plus one minus का टू पी। तो आप देख रहे हो यार ये पी से पी तो क्या हो गया, टू पी से कैंसिल हो गया। आप देख रहे हो हमारे पास ये आएगा पी स्क्वायर, वन से वन भी कैंसिल हो गया, तो पी स्क्वायर माइनस वन क्या होंगे, पी ऑर्डर के एलिमेंट होंगे। तो हमारे पास पी ऑर्डर का सब ग्रुप कितना होगा, ये अगर आपको निकालना तो number of element of order P, तो हम जानते हैं number of element of order P हमारे पास क्या था, पी स्क्वायर माइनस वन था, डिवाइडेड बाय फाइव पी, और फाइव पी की वैल्यू क्या होती है स्टूडेंट, पी माइनस वन होती है, राइट। अगर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये रहेगा P minus one into P plus one divided by P minus one हो जाएगा, और सुनिए इसको कैंसिल करेंगे तो पी प्लस वन हमारे पास यहाँ पे क्या होंगे, पी ऑर्डर के सब ग्रुप होंगे। तो ये मैं बताना चाहता हूँ कि साइक्लिक में तो हमारे पास तीन ही होते हैं, पर जब हमारे पास नॉन साइक्लिक होता है तब हमारे पास यहाँ पे वन पी और P-Square ऑर्डर के सब ग्रुप होते हैं। वन का तो ये होता है, P-Square का ये होता है, और पी ऑर्डर के हमारे पास पी प्लस वन सब ग्रुप होते हैं। तो ये आपको समझने की जरूरत है। तो सुन बात करते हैं यहाँ पे कि जैसे बात करें P-Square ऑर्डर का, तो यहाँ पे हमारे पास तीन ही सब ग्रुप होते हैं। पर अगर हमारे पास ZP cross ZP type का है तो हमारे पास यहाँ पे एक तो P प्लस वन बनेगा पी ऑर्डर का और दो ये बनेंगे, तो P प्लस वन और दो तो P प्लस थ्री बन जाएंगे। सो अगर बात करें हम ऑर्डर 25 की, अगर हमारे पास ऑर्डर 25 दे रखा है तो मैं आपको बताना चाह रहा हूं यहाँ पे जो पॉसिबिलिटी होगी, एक तो Z25 होगा और एक हमारे पास होगा Z5 क्रॉस Z5। तो अगर आपको ये पूछा जाए कि यार इसके नंबर ऑफ सब ग्रुप क्या होंगे, तो यार इसके तीन सब ग्रुप होंगे, राइट। एक तो वन होगा, एक Z5 होगा और एक Z25 होगा। पर अगर इसकी बात करी जाए तो इसमें यहाँ पे हमारे पास कितने सब ग्रुप होंगे, एक तो हमारे पास आइडेंटिटी हो जाएगा, एक Z5 क्रॉस Z5 हो जाएगा, राइट। और एक हमारे पास फाइव ऑर्डर के कितने सब ग्रुप होंगे, five plus one, P plus one होता है, राइट। तो फाइव प्लस वन मतलब सिक्स सब ग्रुप होंगे यहाँ पे। तो यार छह, सात और आठ, तो मतलब Z5 क्रॉस Z5 के आठ सब ग्रुप होते हैं, ये आपको समझने की जरूरत है। अब स्टूडेंट इस पे बेस्ट कुछ क्वेश्चन बताता हूं मैं आपको। अगर हमारे पास कोई भी ग्रुप है जिसका ऑर्डर नाइन है, ऑब्वियसली प्राइम की पावर है, राइट, टू है, तो यार हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, G is isomorphic to Z9 and Z3 cross Z3, right, है ना। क्योंकि हमारे पास Z3 क्रॉस Z3 का जो GCD आ रहा है वो थ्री आ रहा है, तो यार ये दोनों इक्वल नहीं होंगे, ये हमारे पास साइक्लिक होगा और ये हमारे पास क्या होगा, नॉन साइक्लिक होगा। मतलब अबिलियन दोनों होंगे पर ये साइक्लिक होगा और ये हमारे पास क्या होगा, नॉन साइक्लिक होगा। तो हमारे पास दो यहाँ पे क्या होंगे, अलग अलग टाइप के ग्रुप्स पॉसिबल है नाइन ऑर्डर के। एक तो हमारे पास Z9 होगा, एक हमारे पास Z3 क्रॉस Z3 होगा, जो कि एक दूसरे के नॉन आइसोमॉर्फिक होते हैं। सेकंड है हमारे पास G is always abelian group and third जो होता है सेंटर हमारे पास क्या होता है, G के बराबर हो जाता है, जो कि मैंने प्रीवियस अभी डिस्कस किया, वो की वही कहानी है, नया कुछ नहीं है। अब बात करेंगे कुछ एग्जांपल लेते हैं, राइट। पहला एग्जांपल हमारे पास ये एक, let G be the group of order 25, then G must be. तो यार अगर कोई भी ग्रुप अगर हमारे पास प्राइम की पावर टू है तो वो हमेशा क्या होता है, सुन अबिलियन होता है। तो यार बी ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन में, और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या बोल रहा है कि let G be the non cyclic group of order 49। अगर देखो नॉन साइक्लिक है तो हमारे पास ये Z7 into Z7 type का होगा। देखो साइक्लिक होगा तो Z49 होगा, राइट। और मैं बोला जा रहा है कि नॉन साइक्लिक है तो यार ये तो हो नहीं सकता, मतलब होगा ये। अब आपसे पूछा जा रहा है कि the number of element of order seven are, तो यार हमारे सेवन ऑर्डर के कितने एलिमेंट होंगे यहाँ पे, तो मैं बताना चाहता हूँ कि सेवन ऑर्डर के क्या एलिमेंट होंगे। हम जानते हैं इसको वन सेवन डिवाइड करता है, इसको वन सेवन डिवाइड करता है, राइट। तो या तो वन कोमा सेवन होगा, या फिर हमारे पास सेवन कोमा वन होगा, या फिर हमारे पास सेवन कोमा सेवन होगा, राइट। तो मैं बताना चाहता हूं ये आएगा, ये five one into five seven हो जाएगा, क्लियर है। या फिर हम निकाल सकते हैं five seven into five one हो जाएगा, राइट। या फिर हम यहाँ पे भी निकाल सकते हैं five seven into five seven हो जाएगा, क्लियर है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब इसकी बात करेंगे हम तो इसमें ये आएगा वन इंटू सिक्स हो जाएगा, इसमें ये हमारे पास हो जाएगा सिक्स इंटू वन, और ये हमारे पास हो जाएगा सिक्स इंटू सिक्स। तो हम जानते हैं यार ये छः, ये 6 और ये 36 है, तो आप देख रहे हो 36 और 6 42 और 48, 48 हमारे पास यहाँ पे क्या होगा आंसर होगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास number of element of order 7, जो जितने भी हमारे पास 7 ऑर्डर के एलिमेंट होंगे, मतलब आइडेंटिटी एक ही एलिमेंट ऐसा होगा जिसका ऑर्डर 1 होगा वो आइडेंटिटी, इसके अलावा जितने भी एलिमेंट होंगे सबका ऑर्डर यहाँ पे 7 होगा। तो टोटल हमारे पास 49 एलिमेंट होते हैं, 49 में से एक माइनस कर देंगे तो 48 वैसे भी आ जाएगा, और इस तरीके से भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सो इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। Let G be the non cyclic group of order 121, then the number of element of order 11। इस ऑर्डर 11 के हमारे पास यहाँ पे कितने एलिमेंट होंगे, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। और आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कितने सेकंड लगे आप प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में ये भी लिख के बताइए। So thank you so much for watching me. और कैसे लग रहे हैं आपको मेरी शॉर्ट ट्रिक और इस टाइप की वीडियोस, प्लीज आप मुझे बताइए कमेंट करके, ताकि मैं इस टाइप की सीरीज और भी कंटिन्यू करूं। इसमें लास्ट में मेरी Group Theory की वीडियोस आप यहां पे देख सकते हैं। मेरा जो नया चैनल है उस पर काफी सारी शॉर्ट ट्रिक अपलोड कर रहा हूं, वो भी आप यहां पे जाके देख सकते हैं। सो यहां जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहां जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। और इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। धन्यवाद आप सभी का।